आज हमारे हाथ लगी है मशहूर आइटम गर्ल पाखी सावंत जी। पाखी जी, आप पर पहला आरोप यह है कि आप अपने स्टेज प्रोग्राम्स में ऐसी ऐसी ड्रेसेस पहनती है कि जिसमें से सब कुछ दिखता है।
मैं पहनूँगी मैं पहनूँगी। जो मेरे दिल में आएगा वो पहनूँगी, मैं किसी से डरती नहीं हूँ। जो मेरे दिल में आएगा वैसे कपड़े पहनूँगी। मेरा काम ऐसा है मिलॉर्ड, मेरे प्रोग्राम का नाम ही होता है पाखी सावंत शो।
हमारे हाथ आपकी एक ड्रेस लगी है, ये इतनी ज्यादा ट्रांसपेरेंट है कि इसमें से सब कुछ दिखाई देता है, आर पार, यहां तक कि जज साहब भी इसमें से आर पार दिखाई दे रहे हैं।
आपका हो गया? एक बात बोलूं, एक बात बोलूं आपको, अगर मैं ये ड्रेस अभी के अभी पहनूं तो कुछ भी आर पार नहीं दिखाई देगा, यहां तक कि इसके अंदर से जैसा भी नहीं दिखाई देंगे। लगी शर्त?
पाखी जी, आपका एक एमएमएस हमारे हाथ लगा है, आ, क्या आप भी बाकी हीरोइंस की तरह यही कहना चाहेंगे कि आप उसमें नहीं हैं?
वो मैं ही हूं, मैं ही हूं जज साहब, मैं टू हंड्रेड परसेंट मैं हूं। मुझे इस बात की खुशी है, thank God कि पाखी कहीं तो अच्छी तरह से दिखाई पड़ रही है। ओ my God, जज साहब भी अपना मोबाइल चेक कर रहे हैं। कैसी लग रही है? हॉट?
आज हमारे साथ कटघरे में मौजूद हैं मुंबई के रोड ट्रांसपोर्ट ऑफिसर।
नमस्कार साहब।
आपके ऊपर इल्जाम है कि आजकल रोड एक्सीडेंट बढ़ते जा रहे
बहुत है, बहुत होते बाबा,
हैं, लोग मरते जा रहे हैं, इसके लिए आप क्या कर रहे हैं?
अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, हर सिग्नल के आजू बाजू में हॉस्पिटल बांधने वाले। अभी एक्सीडेंट होएगा ताबड़तोड़ उधर एडमिट करके उसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं, फिर क्या क्या तकलीफ है? <laughs>
देखिए, बसों के जो ड्राइवर हैं वो दिन प्रतिदिन राह चलते लोगों के ऊपर बसें चढ़ा रहे हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
बराबर है, बराबर है। अभी बस वाले को हम लोग कितना बोलते हैं कि बाबा तुम रोड पे चलाओ, फुटपाथ पे काय को चढ़ता है, मगर बस वाला सुनता नहीं है। तो अभी हम ये निर्णय लेने वाले हैं कि जितना भी पैदल चलते हैं लोग उसको भी हेलमेट पहनना पड़ेगा, ऐसा हम अनिवार्य करने वाले हैं। फिर क्या क्या तकलीफ है?
जनता से कुछ कहना चाहेंगे?
जनता को मैं यही बोलने वाला है, चलती बस में उतरने का है तो उतरो, पर थोड़ा आजू बाजू देखने का, इधर हॉस्पिटल है क्या, हॉस्पिटल है क्या, हॉस्पिटल है तो उड़ी मारो, फिर क्या क्या तकलीफ है? <laughs> बराबर है।
हाँ, तो आज हमारे साथ हैं सरकारी बस के ड्राइवर गफूर कुरला।
अस्सलाम वालेकुम।
आप पर इल्जाम है कि आप इतना पढ़े लिखे होने के बाद भी एक सरकारी बस के ड्राइवर हैं। शी.
जनाब, ये हादसा मेरे साथ बचपन से चल लिया है जनाब। बचपन में मैं एक बार छोटा था।
ओह, तो आप बचपन में छोटे थे।
जी जनाब, तो कक्षा एक में पढ़ता था, एक से लेके कॉलेज तक साहब मैं पढ़ाई किया जनाब, और मुझे बैठने को नहीं मिला जनाब बस में। मेरे तन बदन में आग लग जाती जनाब। मैंने उसी वक्त ये ठान लिया था मैं बड़े होके बस का ड्राइवर बनूंगा जनाब, और लो जी मैं बस का ड्राइवर बन गया। वो दिन है और आज का दिन है जनाब, मुझे बैठने की दिक्कत ही नहीं हुई।
आप पर यह इल्जाम है कि आप हैं तो सरकारी बस के ड्राइवर, लेकिन फिर भी आप एक्सीडेंट इतने क्यों करते हैं?
जनाब, एक्सीडेंट का होना ना होना मेरे बस में नहीं है जनाब।
तो फिर किसके बस में है?
ये अल्लाह ईश्वर के बस में है जनाब। आप पढ़ते नहीं, बस में लिखा रहता है, ईश्वर अल्लाह आपकी यात्रा मंगलमय करे जनाब।
अच्छा गफूर जी, आप ये बताइए कि आप कितने घंटे बस में रहते हैं?
जनाब, मैं 24 घंटे बस में रहता हूँ जनाब। 10 घंटे सरकारी बस में रहता हूँ और 14 घंटे अपनी बीवी के बस में रहता हूँ जनाब। फत्तों को तो मैं टाइम ही नहीं दे पा रहा हूँ जनाब।
हैं? ये फत्तो कौन है?
फत्तो मेरी माशूका है जनाब, इसी चक्कर में वो किसी और के बस में हो गई जनाब। ना कुछ तेरे बस में, ना कुछ मेरे बस में।
फत्तो फत्तो।
जनाब, आपको उसका नाम कैसे मालूम है?
आप ही ने बताया। आज हमारे साथ है एक बहुत ही महान नेता। नेताजी, आप पर पहला इल्जाम यह है कि आपने जो बड़े बड़े दावे किए थे कि आपके एरिया में सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं, उन कैमरास की वजह से जो है आपके एरिया में चोरियां नहीं होंगी, क्या ऐसा कुछ हुआ?
कसम चार मीनारा की, चोरियां बंद हो गई ना पब्लिक की। अभी हम लोग जितने बार सीसीटीवी कैमरा लगाते, चोरा आते, वो कैमरा ही चोरी कर ले जाते।
आप पर एक इल्जाम और है, आपकी यूनाइटेड पार्टी जो है वो दो साल में चार बार टूट चुकी है। जितने भी बड़े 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 नेता थे वो सब आपकी पार्टी छोड़कर जा चुके हैं। अब आप ये दावा कैसे कर सकते हैं कि आपकी पार्टी जो है दोबारा नहीं टूटेगी?
कसम चार मीनारा की, अभी दोबारा हमारी पार्टी नको टूटती रे बाबा, क्योंकि पूरी पार्टी में मैं अकेला है।
नेताजी, आप पर एक इल्जाम और है, आपने स्लम की तरक्की के लिए बहुत बड़ी बड़ी डींगे हाँकी थी, क्या उनकी कुछ तरक्की हुई?
कसम चार मीनारा की, हमारे एरिए में क्या तरक्की हुई भाई। पहले स्लम दो एकड़ में था भाई, आजकल पांच एकड़ में फैल गया ना भाई, और कितना तरक्की होना।
दोस्तों, आज हमारे साथ है हमारे देश के ताजे ताजे बने नेता। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। नमस्कार सर।
नमस्कार मैडम।
आ, क्या ये बात सच है कि मंत्री बनने से पहले आप बहुत बड़े क्रिमिनल थे?
ये देखिए झूठा इल्जाम है। हम तो मंत्री होने से पहले छोटे क्रिमिनल थे, बड़े क्रिमिनल तो अब हुए मैडम मंत्री बनने के बाद। <laughs>
तो कैसा लग रहा है आपको मंत्री बनकर?
बस बहुत एंजॉय कर रहे हैं। अब देखिए ना, पहले पुलिस वालों को हम खुद रिश्वत देते थे, अब पुलिस वाले रिश्वत लेके खुद मेरे घर पे आते हैं। <laughs>
आ, मंत्री जी, क्या ये बात सच है कि आपने अपने ऊपर खुद स्टिंग ऑपरेशन करवाया है?
जी जी मैडम, ये बहुत ज़रूरी है, ये तो बहुत ज़रूरी है। मार्केट में अपनी मार्केट वैल्यू बढ़ाने के लिए इस प्रकार की हरकतें और तिकड़म करते रहना चाहिए। <laughs>
आ, मंत्री जी, आज आप थोड़ी टेंशन में लग रहे हैं, परेशान लग रहे हैं, दुखी लग रहे हैं, इसका क्या कारण है?
मैडम, आज सवेरे सवेरे हमारी जो मैडम है उन्होंने घर पे मेरा मोबाइल चेक कर लिया।
तो क्या हुआ?
नहीं, इसमें सात आठ डिलीवरी रिपोर्ट के बारे में दिया है।
दोस्तों, आज हमारे साथ है हमारे देश के एक महान नेता। आइए करते हैं इनसे कुछ बातचीत।
Welcome sir.
नमस्कार।
सर, माना जाता है नेताओं की वजह से राजनीति बहुत गंदी हो गई है, क्या ये बात सच है?
देखिए, जहां तक मुझे जानकारी है, राजनीति फिल्म तो प्रकाश झा की है। अब फिल्म का आ, अच्छा होना या गंदा होना ये सब उन्हीं की जिम्मेदारी है, इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है।
नेताजी, आपकी क्या रणनीति है प्रधानमंत्री बनने की?
आ, बस आजकल मैं रिमोट से चलने की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। <laughs> जी।
आजकल की युवा पीढ़ी राजनीति में नहीं आना चाहती, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ये क्या कह रहे हैं आप? ये आप क्या कह रहे हैं? नहीं नहीं, बल्कि आजकल हर कोई अभिनेता बनना चाहता है और हर अभिनेता नेता बनना चाहता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हर कोई पॉलिटिक्स में आना चाहता है।
नेताजी, ये आप ऐसे ऐसे ये क्या कर रहे हैं आप?
मैं सब कुछ करके भी हर चीज से पल्ला झाड़ लेता हूँ।
दोस्तों, आज हमारे साथ हैं हमारे देश के एक नेता, नेता नौटंकी लाल जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातें। Welcome to our show.
नमस्कार।
नेताजी, पानी की समस्या कम करने के लिए आप क्या कर रहे हैं?
इंतजार।
इंतजार? किस चीज का इंतजार?
किसी बड़ी समस्या का। देखिए, चीनी की समस्या को खत्म कर दिया पानी की समस्या ने। अब पानी की समस्या को खत्म कर देगी कोई बड़ी समस्या, और बड़ी समस्या आटा, दाल, चावल, गेहूं किसी चीज की भी हो सकती है। <laughs>
नेताजी, खराब सड़कों के बारे में आपका क्या कहना है?
खराब सड़कों के लिए तो हमें अवार्ड मिलना चाहिए। <laughs>
वो किस लिए?
अब देखिए, मान लीजिए आप दही लेकर रिक्शे में बैठी और रिक्शा हिचकोले खाता हुआ जा रहा है, हिलता डुलता जा रहा है। जैसे ही आप घर पहुंची तो दही घूम घूम के पूरा लस्सी हो गया, तो लस्सी का पैसा भी बच गया। <laughs> मान लीजिए किसी के गुर्दे में पथरी है और वो भी इसी झूला सड़कों पे हिचकोले खाता हुआ जा रहा है, तो बहुत बार देखा गया है कि उसके गुर्दे से पथरी निकल गई है। <laughs> ये सुविधा संपन्न सड़कें हैं। <laughs>
आ, नेताजी, महिला आरक्षण बिल से सबसे ज्यादा असर किस चीज पे पड़ेगा?
रुई पर। रुई की खपत बढ़ जाएगी।
आ, वो कैसे?
बगैर रुई कान में ठूसे हुए कोई सदन में कैसे बैठेगा? <laughs> वही चाव चाव होगा। अ, सुनो, इधर आओ, इधर आओ, तुम्हें जू निकाल दे। वो देखो क्या कर रहे हैं।
भाई साहब, ओ भाई साहब, ये खिड़की खोल दो, बड़ी गर्मी लग रही है।
का पगलेट पना का बात कर रहे हो? हवाई जहाज का खिड़की खुलता है कभी?
पर भाई साहब ये तो ट्रेन है।
अरे चुप रहो। अरे एक तो ट्रेन का टिकट लेके हवाई जहाज़ के मज़े ले रहे हो, ऊपर से चपर चपर कर रहे हो। आदमी सो रहा है, उसको सोने दो। डिस्टर्ब कर रहे हैं बड़े।
अब भाई साहब ये पंखा ही चला दो, ये भी खराब है क्या?
अरे परेशानपुर से आए हो का? रेलवे का पंखा कभी खराब होता है? रेलवे का पंखा अच्छा रहता है।
अरे तो फिर ये क्यों बंद है?
वहाँ मेन स्विच उड़ गया है। पंखा बढ़िया होता है रेलवे का।
अरे भाई साहब, ओ भाई साहब चेन खींच दो, मुझे तो यही उतर रहा था।
चुप बैठो। अगर चैन होती तो हम खींच ना लेते, अपने गाँव के सामने ना उतर जाते। ये सब चोरुए लोग चैन खींच खाच के बेच डाले हैं दस रुपए किलो। अब फालतू में प्लेटफार्म तक जाना पड़ेगा।
थ्रो फेंको, कैच। शाबाश शाबाश शाबाश, शाबाश फेंको।
अरे साहब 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 हमें जल्दी से क्या कहते हैं उसको शॉर्टकट, उसमें हमें क्रिकेटर बना दीजिए।
ओ यार इसी के लिए तो हम पाकिस्तान से हिंदुस्तान आए हैं, तुम जैसों की मदद करने के लिए।
अच्छा।
बताओ क्या सीखना चाहते हो?
अरे बॉल से होता है, हाँ बॉलर बॉलर बना दीजिए।
बॉलिंग सीखनी है?
हाँ।
ओ यार देखो, बॉलिंग सीखने के लिए सबसे पहले तो बॉल के धागे को अंगूठे से ऐसे काट दो, हैं, फिर उसके बाद जूते की स्पाइक से उसे रगड़ दो और फिर उसको दबा दो और बॉल फेंक दो, बन गए तुम बॉलर।
अरे नहीं ऐसे नहीं, ऐसे लफड़े वाला नहीं, हम गरीब आदमी साहब फंस जाएँगे। अच्छा ये छोड़ो, आ, वो बना दीजिए, वो ऐसे भागते हैं, फील्डर फील्डर बना दीजिए।
ओ यार ये तो बहुत आसान है, बस उसके लिए तुम्हें डाइव आनी चाहिए। बॉल इधर जाए चाहे उधर जाए, तुम डाइव मारते रहो, बॉल इधर जा रही है तुम इधर डाइव मार दो।
अरे उसमें चोट लग जाएगा सब, यहाँ से खून निकल आएगा, घुटना फट जाएगा, अम्मा डांटेंगी। आप वो आ, वो बना दो हमें। अरे जिसकी बहुत डिमांड है।
डांस?
नहीं नहीं, बैटिंग।
हाँ। ओहो, तो तुम बैटिंग सीखना चाहते हो? ओ यार इसमें तो हमारी स्पेशलिटी है। ओ ये लो बुकी का नंबर और कर लो बैटिंग, बाकी अगर कोई टिप्स चाहिए हो तो मुझे फोन कर लेना।
अरे ये नहीं, ये बैटिंग वैटिंग हम लोगों से नहीं हो पाएगा। हम बैटिंग की बात कर रहे हैं, बैटिंग वो वाला। ये मारा चौका, ये गया छक्का।
ओ यार तुम ये सारे चक्कर छड़ो, तुम ये बताओ कि तुम क्रिकेटर बनना क्यों चाहते हो?
और जिसके लिए सब लोग बनते हैं, पैसे के लिए।
ओए होए यार फिर तो तुम बिल्कुल सही जगह पे आए हो, पर यार तुम गलत गलत चीजें क्यों सीख रहे हो? तुम्हें तो सीखनी चाहिए acting, modelling, dancing, spot fixing और मैच फिक्सिंग।
हैं?
अयो हमारा डॉक्टर पेट में कैंची भूल गया तो मैं क्या करेगी? नेक्स्ट ऑपरेशन में निकाल सकते ना।
अरे मैडम ये क्या चक्कर है, हमें अपनी बीवी को ये हालत में इधर लाना पड़ा, आप डॉक्टर को घर पे नहीं भेज सकते थे क्या?
अयो वाइफ को बहुत लव करते हैं, बहुत केयर करते हैं। That's very nice.
ये का इतना कचरा फैलाया हुआ है यहाँ पे, आप साफ़ सफ़ाई का ध्यान काहे नहीं रखते हैं?
अयो इधर साफ़ करके क्या फ़ायदा है? कितना बच्चे लोग है। साफ़ करेगा बाद में फिर गंदा होने वाला है तो साफ़ करके क्या फ़ायदा है?
देखिए हमारी बीवी को डिलीवरी के टाइम पे कोनो ज़्यादा तकलीफ़ तो नहीं होगी ना?
इधर का डॉक्टर बहुत ही स्मार्ट है। पेशेंट के शरीर में जिस पार्ट से तकलीफ़ होते है, उसको हमेशा के लिए निकाल देते।
लेकिन इस काम के लिए तो कोनो जिम्मेदार डॉक्टर होना चाहिए ना।
तो तुम क्या समझते हमारा डॉक्टर जिम्मेदार नहीं है। हमारा डॉक्टर एक नंबर का जिम्मेदार है। हॉस्पिटल में कुछ भी लपड़ा होता है, कुछ भी घपला होता है, सब लोग उसको जिम्मेदार ठहराते हैं।
और ये क्या आपने एडमिट के टाइम पे तो 2000 बताया था, लेकिन ये बिल आपने हमें तीन हज़ार रुपए का दे दिया। ये देखिए कहाँ है ये?
अयो यू आर मैड रिसेप्शन पे तुमको बोला था वन थाउज़ेंड रुपीज़ पर हेड अभी कल को तुम दो का तीन हो जाएगा। तो हो गया ना बिल टू थाउज़ेंड से थ्री थाउज़ेंड ये तो खुशी की बात है, तुमको लड्डू खिलाना चाहिए। गेट आउट फ्रॉम हियर
हैं?
लड्डू लेके आओ।
ओह।
अयो इधर कितने पागल लोग आते हैं।